gourfarming यूट्यूब परिवार में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं किसानों के बीच में बनी हुई एक भ्रांति के बारे में कि हमें कौन सा यूरिया यूज़ करना चाहिए, मोटे दाने का यूरिया यूज़ करना चाहिए या फिर बारीक दाने का जो यूरिया है उसे यूज़ में लेना चाहिए। तो काफ़ी किसानों का ये डिमांड बनी हुई है कि हमें बारीक दाने वाला यूरिया ही हमें यूज़ करना है, बाकी जो मोटे दाने वाला जो यूरिया है उसका उतना बेटर रिजल्ट हमें नहीं मिलता है, इसलिए हमें सिर्फ बारीक दाने का यूरिया ही यूज़ करना है। लेकिन मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि जब भी आप अपने गेहूं में यूरिया को स्प्रे करते हो या फिर आप उसे फेंकते हो, छींटते हो, तो उसमें आपको अगर मोटे दाने का यूरिया मिल रहा है तो आप उसको बिल्कुल लीजिएगा। इसका सबसे बड़ा प्लस पॉइंट ये रहता है कि जब भी आप इसका यूज़ करते हो तो होता ये है कि ये धीरे-धीरे डाइल्यूट होता रहता है और धीरे-धीरे आपके पौधों को मिलता रहता है। तो जो बारीक दाने का यूरिया है उससे बेटर आपको रिजल्ट मिलता है मोटे दाने वाले यूरिया का। तो जब भी आपको मोटे दाने वाला यूरिया मिले आप बिल्कुल लीजिएगा, क्योंकि जो एक्टिव किसान हैं या फिर जो एक्टिव फार्मर्स हैं उन्हें ये पहले से ही पता रहता है, तो वो मोटे दाने वाला यूरिया ढूंढते हैं। लेकिन जिन किसानों को मोटे दाने वाला यूरिया मिलता है वो उसे अवॉइड करते हैं कि नहीं, हमें बारीक दाने वाला ही यूरिया चाहिए। तो कोशिश कीजिएगा कि अगर आपको मोटे दाने वाला यूरिया मिलता है तो आप उसका बिल्कुल उपयोग कीजिएगा। तो ये ये छोटी सी जानकारी थी जो मुझे आप तक पहुंचानी थी। बाकी आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको हमारा कंटेंट पसंद आता है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। बाकी एंड तक वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद।